इस वीडियो में हम बात करेंगे Union Bank of India के उपर लेकि शुरू करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप इस चैनल को फिर्स टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करेंगे ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप सबसे पहले उसे देख पाएं Union Bank of India Friday के दिन किस तरीकी की ट्रेडिंग किया सबसे पहले हम देखते हैं उसके बात बात करेंगे एक important update के बारे में अगर हम Union Bank of India के open price की बात करें तो 34.45 के उपर open हुआ जबकि इससे पहले वाले दिन की closing price 34.05 थी अब देख सकते हैं 34.20 का low बनाता है और 35.15 का high rate करता है अगर हम बात करें इसके 52 week low और high की तो 22.65 का low है और 45.25 का high है अगर हम इसके closing price की बात करें तो 34.90 के उपर close हुआ जो कि आप देख सकते हैं 2.50% उपर है और 0.85 रुपए उपर close होता है अपने last closing price के respect में अगर हम total traded volume के बात करें तो 69,85,406 total quantities ट्रेड हुए और 23.50% की delivery उठाए गए BSC के उपर 4,93,697 quantities ट्रेड हुए जिसमें से 48.53% की delivery market cap देखें तो 22,359.89 करोर रुपए है Guys सबसे पहले हम बात करते हैं Union Bank of India के financials के बारे में सबसे पहले short मैं आपको बताऊंगा उसके बाद main main points के उपर बात करूंगा Union Bank of India के अगर हम December quarter के result की बात करें तो हम ज़्यादा parameters के उपर बात चीथ नहीं करूंगा अब से दो points के उपर बात सीथ करूंगा total revenue अगर देखें तो हम Union Bank of India ने 21,008.7 करोर का create किया था जबकि net profit की बात करें तो 719.4 करोर का हुआ था आप देख सकते हैं last के कई quarter से यह ज़्यादा है इवन last के आप last के दो quarter में देखें तो इनके profit का data है 340 करोर और 533.9 करोर सेप्टेंबर quarter का ही है और इससे पहले वाला जो quarter था March 2020 का तो उसमें अगर आप देखें तो Union Bank of India को huge loss हुआ था 2713 करोर का loss हुआ था और उससे पहले profit उससे पहले भी इनको बहुत ज़्यादा loss तो देख सकते हैं लगतार यह huge loss बुक करने वाला बैंक रहा है लेकिन आप profit वाली situation हमें last के तीन consecutive quarter से देखने को मिल लई है और जो current quarter खतम हुआ है अभी current quarter के आप तो खतम ही होगा quarter पूर अब इसका जो data release होगा उसमें भी आपको जबरदस्त इजाफा होता हुआ है या इसके profit में आपको जबरदस्त देजी होती हुई देखने को मिलेगी ऐसा मैं इसलिए बोल लाँ क्योंकि एक important news है जो आपसे discuss करूँगा अब यहाँ पे share holding pattern जड़ा देख लेते हैं Union Bank of India के अंदर December quarter के लिए FII's यहाँ पे 0.7% के साथ बने हैं DII's 4.6% के साथ बने थे वही पब्लिक share holding 5.7% के साथ टोटल बनी हुई थी अगर आप question पोचेंगे कि क्या इसमें mutual funds हैं तो भी मैं आपको बताना जरूरी समझूगा अगर मैं mutual funds की बात करूँ तो mutual funds अपने आप में ज़्यादा एक ज़्यादा ही एक valuable होता है क्योंकि जहां पे इनकी position होती है वो अपने आप में कहीं कहीं लोगों के इंदर trust create कर सकती है although यह हमेशा valid नहीं होता है आप देख सकते हैं आपे January और February दोनों मन्त का जो data है आपसे बताना चाहूंगा January महिने में देखेंगे तो holders total mutual funds में holders थे 14 और buyers थे 6 और 4 लोगों ने sell किया था जबकि February के मन्त में देखेंगे तो 15 ऐसे mutual funds थे जिन्हों ने hold किया जबकि 4 ऐसे थे जिन्हों को ने buying किया है राइट seller इसमें आपको February में नहीं देखने को मिले अब March में क्या होता है आगे देखने को पता चलेगा लेकिन यहाँ पे इनकी strong buying हमें देखने को मिल रही है तो गाइस अब हम बात करते हैं कि important update के बारे में Union Bank of India ने आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इस screen पर दिख रहा होगा Union Bank of India लाउंच्ट यू एन आई कार्वन कार्ड carbon card UNI एक तरीके का यह payment करने का तरीका है Union Bank of India ने लाउंच्ट किया है जो कि बहुत ही अच्छी बात होगी तो यह basically जो है रूपे platform से को branded है रूपे आपको पता होगा अगर आप यूज करते हों तो ठीक है तो यह एक unique card है जो design किया गया है और public sector banks के लिए एक बहुत ही ज् bank of India और HPCL जो की आप समझ सकते हैं कि यह fuel retail में leader है और रूपे जो की इंडिया का largest card payment network है इसके साथ में इसकी जो combination है वो अपने आप में retail जो retail customers है उन लोगों के लिए यह काफी सही रहेगा ठीक है तो यह एक opportunity है यह इस बैंक के लिए एक value create करने की customers के लिए भी और खुद के लिए भी बैंक के लिए गाईज यहां पर union bank of India की network की बात करें तो लगभग लगभग 9,590 प्लस ब्रांचेस हैं इंडिया के अंदर और 13,280 प्लस एडियम्स हैं पुरे across इंडिया और यहां पर जो bank है यह basically co-branded credit card यह bank जो है co-branded है with the credit card है न एक madden joint venture के साथ में और अगर कोई customer इनके hpcl card को use करता है hpcl hpcl के उपर याँ hpcl के पास में जाकर के अगर इस card को को use करता है तो उस case में retail outlets के उपर जो customers को बहुत सारे पाइदा होने जैसे cashback मिल सकता है rewards points जनेरिट हो सकते हैं ठीक है और इस तरीके से अगर किसी तरीके या fuel सरचार्ज है तो उसके उपर waiver भी आपको मिल सकता है ठीक है तो यह एक update थी guys जो retail shopping के लिए ये एक union bank of india के तरफ से यू एन आई carbon card launch किया गया है इसके लवाए एक point और है जैसके उपर आपसे बात करता हूँ अब बात करते हैं हम गाईज payment के उपर यानि union bank of india को 3497 करोड यानि 3497 करोड यानि हम इसको 3500 करोड बोलें तो आपके लिए समझना थोड़ा ज्यादा easy रहेगा 3500 करोड रुपे जो है union bank of india को मिल सकते हैं कहां से मिल सकते हैं दिमाग में question आ रहा होगा तो आपको बताना चाहूँगा JSW Steel जो है JSW Steel जो है भूर्षन Steel Limited को जो है acquire किया है 19300 करोड रुपे के आसपास के amount में तो इसमें बहुत सारे banks हैं बहुत सारे largest PSU banks है जैसे कि state bank of india जिसकर 9000 करोड का total exposure है और इसके लबा जो है PNB है कनारा bank है ठीक है यह सारे banks हैं और union bank of india भी उसमें शामिल है तो union bank of india को 3500 करोड रुपे अगर वहां से receive हो जाता है यह union bank of india का quarter 4 का result आएगा उसमें आपको reflect होता हुआ दिखाई दे सकता है यह बात आप notice कर देजिए अभी से और आपको दिखाई दे सकता है और quarter 4 के नतीज़े आना शुरू हो चुके हैं आप आपको पता ही है यूनियन bank of india की बात करें तो union bank of india अभी भी आपको lower valuation के उपर मिला है फीपी रेशियो काफी कम है इसका one से बहुत कम है तो कहीं ने कहीं अपने आप में प्यस्यू बैंक्स में union bank of india यह बात जरूर है कि आपको थोड़ा सा momentum जब चलता है तब ही दिख लेकिन जब चलता है तो बहुत देर चलता है अब यह union bank of india बेलकुल उसी तरीके से behave कर रहा है जिस तरीके से आंध्रा bank था जब इससे merger से पहले जो banks था आंध्रा bank आपको पता होगा तो यहाँ पर देखते हैं गाइस यह भी एक union bank of india भारत के अंदर बड़े बैंकों मे शामिल हो चुका है पहले की तरह नहीं है ठीक है और भारत सरकार जो है PSU banks मेंसे जो larger PSU's है उनके ओपर focus करना चाहती है और देखते हैं इनकी main दिक्कत जानते हैं का है main दिक्कत है इनकी non performing asset NPA अगर NPA bank सरकारी bankों के सबसे बड़ी problem है सबसे बड़ी कमजोरी है NPA और सबस को बचाने के लिए तो Union Bank of India के अंतर आने वाले time में momentum बना आपको दिखाई दे सकता है quarter four का result अपने आप में बहुत ही ज़्यादा एहमियत रखेगा बहुत ही ज़्यादा value रखेगा और जिसको ले करके इस उमीद के साथ हम यहां बैठे हैं कि यह 50 के आसपास जो है cross कर ज होंगे तब तक आपको कुछ भी सकंदर you know positive ज्यादा देखने को मिलेगा नहीं अब इसका quarter four का result आएगा उसमें NPA भी हमें पता चलेगा और आपको update जो है किया जाएगा so this is all guys in this video I hope you liked it if you liked it please give a thumbs up and if you are interested to open Demet account or trading account you can follow the link given in description box of this video this is all take care